Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जूनियर शिक्षक भर्ती से संबंधित जो हमारी जीएस प्लस सोशल स्टडीज़ की टॉप 40 क्वेश्चंस की यहाँ पे सीरीज चल रही है, मतलब जो मैंने कोशिश कर रहा हूँ कि परीक्षा से पहले आपको 30 वीडियो कम से कम टॉप 40 के दे दूँ, मतलब 1200 प्लस क्वेश्चंस आपको कम से कम करवा दिए जाए। हालांकि ये पूरे 1500 से ऊपर हो जाएंगे परीक्षा से पहले, लेकिन 1200 प्लस मैंने कहा है क्योंकि कभी-कभी बीच में गैप हो जाता है। ठीक है, तो ये करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये सभी वर्गों के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे किसी भी वर्ग से हो, चाहे गणित विज्ञान से हो, हिंदी इंग्लिश संस्कृत से हो या फिर सोशल सोशल स्टडीज से हो। इसके अलावा देखिए, कल वाले क्वेश्चंस के लिए काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था कि सर क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, तो उम्मीद करता हूँ आज के भी क्वेश्चन आपको अच्छे लगेंगे। और यहाँ पर कितना आपका स्कोर बन रहा है ये आप जरूर बताइए, और बाई चांस किसी क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन रखेंगे। पहला क्वेश्चन है, कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीय विभाजन किया था, किसने किया था? थॉम्सन ने, लुबाक ने, टेलर ने या चाइल्ड ने? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, थॉम्सन ने किया था। ठीक है, क्वेश्चन के जल्दी जल्दी आंसर बता देता हूं क्योंकि आप लोगों का समय भी ज़्यादा ना लगे और कम समय में आप 40 क्वेश्चन आसानी से कर सकें। निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? औदे, बोरी, बोगो, बागोर या लखनिया? इसका जो राइट आंसर है वो है option C, Bagor. Next question, Sindhu घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि इसके पास विकसित शहरी जीवन की सुविधाएं थी, इसके पास चित्रलेखीय लिपि थी, इसके पास लोहे और रक्षा शास्त्रों के ज्ञान का अभाव था, या उपर्युक्त सभी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। Next question, question number four, अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? बृहदार बृहदारण्यक उपनिषद में, छांदोग्य उपनिषद में, कठोपनिषद में या केन उपनिषद में? इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, कठोपनिषद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आल्हा उदल संबंधित थे चंदेरी से, विदिशा से, महोबा से या पन्ना से? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, महोबा से। ठीक है, महोबा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जेजाक भुक्तिन प्राचीन नाम था बघेलखंड का, बुंदेलखंड का, मालवा का या विदर्भ का? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, बी बुंदेलखंड का। जेजाक भुक्ति कहाँ का प्राचीन नाम था? ये था बुंदेलखंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन अलबरूनी के संबंध में सही नहीं है? वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक था, उसका ग्रंथ उस समय के जीवंत भारत से प्रभावित था, वह संस्कृत का विद्वान था, वह त्रिकोणमिति का विशेषज्ञ था। तो क्या नहीं है? तो जो पहला ऑप्शन है वही नहीं है, वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक था, ये सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर सानी या सिकंदर सानी की मनोपाधि धारण की थी? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या सिकंदर लोदी?
आठवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी ने। Next question, question number nine, निम्न निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती? बांग्लादेश से पूछा गया है तो मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी मणिपुर। ठीक है, मणिपुर की जो सीमा है वो बांग्लादेश से नहीं मिलती लेकिन म्यांमार से मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, डूरंड लाइन किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती है? अफगानिस्तान, बर्मा, नेपाल, तिब्बत। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A Afghanistan. Next question, question number eleven, Uttarakhand के किस भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं? भाबर में, तराई में, शिवालिक पहाड़ियों में या उपर्युक्त में से कोई नहीं? ग्यारहवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी तराई में। उत्तराखंड के जो तराई क्षेत्र है उसमें पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? मुंगेर, रोहतास, जमुई या नवादा? इसका जो राइट आंसर है वो है option B Rohtas. Next question, Manipur पहाड़ियों से घिरा इम्फाल इम्फाल बेसिन एक सुंदर उदाहरण है किसका? सरोवरीय मैदान का, लोयस मैदान का, हिमनदीय मैदान का या जलोढ़ मैदान का? तेरहवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सरोवरीय मैदान का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया है? ये क्वेश्चन बहुत पूछा भी जाता है। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, पेट का भारत अधिनियम सत्रह सौ चौरासी, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता के पूर्व के दिनों के प्रारंभ में किसने संविधान निर्मात्री सभा का विचार प्रस्तुत किया था? ठीक है, संविधान संविधान निर्मात्री सभा का विचार किसने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन है M N Roy, B R Ambedkar, Annie Besant या जवाहरलाल नेहरू। इसका जो आंसर आंसर है वो है option A M N Roy ने संविधान निर्मात्री सभा का विचार प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? Austin, C R Attlee, Winston Churchill, Lord Mountbatten. इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए ऑस्टिन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद उनतालीस है समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, चालीस में ग्राम पंचायतों का संगठन, अनुच्छेद चौवालीस है समान नागरिक संहिता, अनुच्छेद अड़तालीस है न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण। कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए ऊपर के तीनों सही हैं तो चौथा जो है वो सही नहीं होगा, तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अनुच्छेद 48 जो है वो आपका है कृषि और पशुपालन को आधुनिक एवं वैज्ञानिक आधार पर संगठित करने से संबंधित, जबकि यहाँ पर न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण लिखा है, तो ऑप्शन डी ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? भारतीय संविधान संबंधित राज्य का अनुच्छेद कौन सा? तीन सौ इकहत्तर का नागालैंड, खा असम, गा मेघालय और घा आंध्र प्रदेश। कौन सा सुमेलित नहीं है?
तो ऑप्शन सी इसमें है वो सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों सही है। 371 का में नागालैंड, खा में असम, घा, घा में आंध्र प्रदेश, जबकि गा में जो है, गा में होगा मणिपुर। ठीक है, मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, भारत के संविधान की निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुसूची में दल दल बदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है? दूसरी अनुसूची, पांचवी अनुसूची, आठवीं अनुसूची या दसवीं अनुसूची? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, दसवीं अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार का न्याय, कितने प्रकार का न्याय, स्वतंत्रता, समानता व भ्रातृत्व का उसी क्रम में उल्लेख किया गया? मतलब न्याय कितने प्रकार का बताया गया है, मतलब तीन प्रकार का, एक प्रकार का या चार प्रकार का, इस तरीके से। स्वतंत्रता कितने प्रकार की है, समानता किस कितने प्रकार की है और भ्रातृत्व कितने प्रकार की है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, मतलब न्याय जो है वो तीन प्रकार का होगा, स्वतंत्रता पांच प्रकार की होगी, समानता आपकी दो प्रकार की है और भ्रातृत्व एक प्रकार का होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय राजतंत्र की नहीं है? एक संविधान संगत सरकार, लोकतांत्रिक सरकार, विधि का शासन, सत्तावादी सरकार। तो ऑप्शन डी सत्तावादी सरकार, ये विशेषता नहीं है। नेक्स्ट है, भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद किसने कहा? G Austin, K C Wheare, sir Ivor Jennings या D D Basu. Option A इसका राइट आंसर, जी ऑस्टिन ने कहा था भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? एनिमो एनिमोमीटर वायु की चाल, टैकियोमीटर दाबांतर, सैक्रीमीटर शर्करा युक्त विलयन की सांद्रता का मापक या पायरोमीटर उच्च ताप। तो जो ऑप्शन बी है वो सुमेलित नहीं है। टेकियोमीटर जो है ये एक सर्वेक्षण उपकरण है, दाबांतर से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, बक बकमिंस्टर फुलरीन है कार्बनिक यौगिक का एक रूप जिसमें 60 कार्बन परमाणु का गुच्छ होता है जो परस्पर पंचभुज या षटभुज से बने बहुफलकीय संरचना से जुड़े होते हैं। बी है फ्लोरीन का एक बहुलक, सी है कार, कार्बन का एक समस्थानिक जो सी फोर्टीन से भारी होता है और डी जो ऑप्शन है वो है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो 24 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, कार्बन यौगिक का एक रूप जिसमें 60 कार्बन परमाणुओं का गुच्छ होता है जो परस्पर पंचभुज या षटभुज से बने बहुफलकीय संरचना से जुड़े होते हैं। ठीक है, यहाँ पे डी ऑप्शन है नहीं, इनमें से कोई नहीं यहाँ पर है। ठीक है, बाई चांस छूट गया यहाँ पे, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, कोई नहीं। ठीक, तो इसका जो राइट आंसर है वो पहला होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंजी टिश्यू एक ऐसी गंभीर समस्या जिसके कारण आम की जिस प्रजाति का निर्यात को प्रभावित हो रहा है वह है अल्फांसो, दशहरी, नीलम या लंगड़ा। इसका जो राइट आंसर है वह है option A Alphonso. Next question, question number 26, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में लौह विद्यमान होता है? क्लोरोफिल, कोलेजन, केराटिन या मायोग्लोबिन।
इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, मायोग्लोबिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कई प्रतिरोपित पौधे इसलिए नहीं बढ़ते क्योंकि नई मिट्टी में ईस्ट खनिज पदार्थ नहीं रहते हैं, अधिकांश मूल रोम नई मिट्टी को अधिक शक्ति से जकड़ लेते हैं, प्रतिरोपण के दौरान अधिकांश मूल रोम नष्ट हो जाते हैं, प्रतिरोपण के दौरान पत्तियां क्षतिग्रस्त हो जाती हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, प्रतिरोपण के दौरान मूल रोम नष्ट हो जाते हैं, इसीलिए प्रतिरोपित पौधे नहीं बढ़ते। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि का अर्थ है, मतलब सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का अर्थ क्या है? आत्मनिर्भरता, विश्व व्यापार संगठन के मानकों के अंतर्गत कृषि निर्यात तथा आयात का आयात कर सकना, भूमि का इस प्रकार उपयोग की उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे या कृषि प्रयोग हेतु अप्रयुक्त भूमि को प्रयोग में लाना। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, भूमि का इस प्रकार प्रयोग करना कि उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे, मतलब गुणवत्ता ना खराब हो। एनजीटी का पूर्ण रूप है national green tribunal, national general drive, new general tribunal, national green tribe. इसका जो राइट आंसर है वो है option A, national green tribunal. Next question, Palachimada जो पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में रहा था अवस्थित है। पलाची माड़ा कहाँ है ये पूछा गया, कर्नाटक में, कोंकण में, केरल में या तमिलनाडु में? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? रास बिहारी बोस, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी या विट्ठल भाई पटेल? इसका जो राइट आंसर है वो है option C, Dadabhai Naoroji. Next, सन 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन शाखा की स्थापना हुई। आगा खान की अध्यक्षता में, अमीर अली की अध्यक्षता में, लियाकत अली खान की अध्यक्षता में, एम ए जिन्ना की अध्यक्षता में। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, अमीर अली की अध्यक्षता में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? द्वैत शासन प्रणाली, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, संसदीय संघीय व्यवस्था, प्रांतीय स्वायत्तता। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर गांधी जी को ट्रेन से फेंका गया था? जोहान्सबर्ग, पीटर मार, मारिट्सबर्ग, डरबन या प्रिटोरिया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, पीटर मारिट्सबर्ग। ठीक है, गांधी जी से संबंधित चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन जरूर आ जाता है। नोआखाली काल में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? निर्मल कुमार बोस, महादेव देसाई, प्यारेलाल या वल्लभ भाई पटेल? इसका जो राइट आंसर है वो है option C, Pyarelal. Next question है क्वेश्चन नंबर 36, तीन कठिया कानून किस स्थान पर किस स्थान पर किसकी खेती से संबंधित है? गोरखपुर अफीम, बेगूसराय धान, चंपारण नील या बर्धमान बर्धमान धान।
ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। इसके इसी टाइप का क्वेश्चन एक पहले भी आ चुका है कि गांधी जी का प्रथम जन आंदोलन कौन था? तो प्रथम जन आंदोलन असहयोग आंदोलन। तो कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि सर आप गलत बता रहे हैं, यहाँ पे नील होगा। ठीक है, तो जो चंपारण वाला था, चंपारण आंदोलन, ये 1917 में हुआ था, गांधी जी के नेतृत्व में ही हुआ था, लेकिन ये प्रथम किसान आंदोलन था गांधी जी के द्वारा। लेकिन प्रथम जो प्रथम जन आंदोलन पूछा जाए तो वो होगा असहयोग आंदोलन, और सिर्फ आंदोलन पूछा जाए तो भी चंपारण नील ये होगा। ठीक है, तो इसमें जो राइट आंसर है तीन खटिया, ये भी चंपारण नील से संबंधित है। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? Swami Sahajanand, Indulal Yagnik, N N N Ranga, P C Joshi. इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, स्वामी सहजानंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना का आरंभ हुआ अप्रैल 1955 में, अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे में, अप्रैल 1999 में, अप्रैल 2001 में। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, अप्रैल 1999 में। नेक्स्ट है, भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में किस घाटे का सबसे अधिक योगदान है? प्राथमिक घाटा, राजकोषीय घाटा, राजस्व घाटा या आय व्यय घाटा? तो जो सबसे ज्यादा घाटा है, सबसे ज्यादा योगदान होता है वो होता है ऑप्शन बी, राजकोषीय घाटे। और लास्ट है क्वेश्चन आज का, गिल्ट एज एज्ड बाजार किससे संबंधित है? कटे फटे पुराने करेंसी नोट, सोना चांदी सर्राफा, सरकारी प्रतिभूतियां या निगम ऋण पत्र। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, सरकारी प्रतिभूतियां, गिल्ट एज्ड बाजार। ठीक है, तो ये हो गया आपका 40 क्वेश्चन हो गए और उम्मीद है कि आप लोगों को ये काफ़ी अच्छे लगे हों। किसी क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। इसके अलावा आपका स्कोर कितना बन रहा है वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।